Hello and welcome दोस्तों, स्वागत करते हैं फिर से अपने इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज के हम इस वीडियो में जानेंगे कि Realme C to को पासवर्ड या पिन कैसे ब्रेक करें। जी हाँ दोस्तों, बेसिकली क्या होता है, जब हम मोबाइल का फोल्डर या टच टूट जाता है तो लंबे समय तक न रिपेयर होने के बाद जब दोबारा सा रिपेयर होता है तो इसमें हम लोग पासवर्ड को या पैटर्न को भूल जाते हैं। तो उस कंडीशन में दोस्तों क्या करना है, हम लोग जानेंगे कि कैसे पासवर्ड को रीसेट करते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम लोग रबड़ को रिमूव कर लेते हैं। फोल्डर हमारा प्रॉपरली लग चुका है। दोस्तों रबड़ रिमूव हो गया है। अब इसमें हम लोग देख लेते हैं जो पिन लगा है उसे कोई भी हम लोग बेसिकली ट्राई करेंगे ये खुलेगा नहीं इसका। और दूसरा चीज़ दोस्तों, अगर हम लोग रिकवरी वाइप डेटा करते हैं तो एक बार वाइप डेटा भी करके देख लेते हैं क्या इशू होता है। पहले हैंडसेट को शट डाउन कर लेंगे। शट डाउन होने के बाद दोस्तों अब हम इसे ऑन करेंगे। रिकवरी मोड में जाने के लिए वॉल्यूम डाउन बटन और पावर बटन को प्रेस करते हैं। अब पावर बटन को छोड़ देंगे लेकिन वॉल्यूम डाउन बटन को दबाए रखेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे कुछ रिकवरी मोड खुलकर आ गया। कुछ सेकंड वेट कर लेंगे। ये देखिए हमारा रिकवरी मोड खुल के आ गया। इसमें इंग्लिश लैंग्वेज सेलेक्ट करेंगे। देखिए यहाँ वो वाइप डेटा का ऑप्शन आ रहा है। इससे ये होता है कि हमारा सारा यूजर की डेटा इरेज हो जाता है और हमारा सिस्टम स्टार्टिंग की तरह, जैसे फर्स्ट टाइम आप फ़ोन लेते हैं उस तरह से री इंस्टॉल होकर सिस्टम ओ एस हमारा ओपन होता है। तो एक बार वाइप डेटा करके देखते हैं क्या होता है। देखिए ये please enter screen lock password, फिर से वही पासवर्ड पूछ रहा है जो आपके स्क्रीन लॉक पर है। तो इस तरह से हम लोग इस पैटर्न को रिमूव नहीं कर पाएंगे, तो हमें दूसरी कोई और टेक्निक अपनानी पड़ेगी। इससे पहले हम लोग सिस्टम को कर लेते हैं शट डाउन।
ओके, अब दोबारा से हम लोग ओपन करेंगे। दोस्तों हमारे फ़ोन में जो Realme का मैक्सिमम फ़ोन होता है उसमें एक इंजीनियरिंग मोड होता है। इस उस इंजीनियरिंग मोड से हम लोग अपने सिस्टम के जितने भी सिस्टम या फ़ोन के जितने भी मैनेजमेंट सिस्टम होता है उसको सेट कर सकते हैं, पासवर्ड को भी उसके थ्रू रिमूव कर सकते हैं। करने के लिए हम लोग एक शॉर्ट की का उपयोग करेंगे। जो कोड होता है उस कोड को हम लोग इमरजेंसी मोड में, इमरजेंसी कॉल वाले ऑप्शन में रन करेंगे। पहले इमरजेंसी कॉल पर एक बार प्रेस कर लेते हैं, ये ये खुल गया हमारा। यहाँ पर एक कोड होता है जो इंजीनियरिंग मोड में उस कोड के थ्रू जाया जा सकता है, तो उस कोड को हम लोग डायल करेंगे। कोड है star hash eight nine nine. Code आप एक बार फिर से देख लीजिए, star hash eight nine nine के बाद हम लोग हैश प्रेस करेंगे। देखिए ये हमारा इंजीनियरिंग मोड खुलकर आ गया। यहाँ पर दोस्तों हमें जाना है आफ्टर सेल कैलिब्रेशन, ये जो नीचे वाला सबसे लास्ट वाले ऑप्शन है इस पर एक बार प्रेस करेंगे। प्रेस करने के बाद दोस्तों आ, हमें ओके करना है। देखिए कैलिब्रेट सक्सेस। अब दोस्तों हमें क्या करना है, बैक करना है। अब एक बार हम लोग मैनुअली टेस्ट करके देख लेते हैं क्या हमारा स्क्रीन लॉक रिमूव हुआ कि नहीं। तो मैनुअल टेस्ट पे जाएंगे और यहाँ से सबसे अदर ऑप्शन पे जाएंगे, सबसे लास्ट में जो हमारा अदर ऑप्शन होता है यहाँ पे।
तो यहाँ पर हमें शो करना चाहिए था कि स्टेटस का एक ऑप्शन जो यहाँ पर शो नहीं कर रहा है, क्योंकि हमारा ये हैंडसेट है अपडेटेड नहीं, तो हमें किसी और मेथड से इसे सॉल्व करना पड़ेगा। हम लोग पीसी के हेल्प से इसे रीसेट करके देखेंगे। चलिए शुरू करते हैं। ये हमारा पीसी हो गया। दोस्तों हमें सबसे पहले क्या करना होगा, पीसी के जो भी एंटीवायरस होते हैं, जैसे देखिए यहाँ पर हमारा विंडोज़ सिक्योरिटी का एंटीवायरस है, तो इसे मैनेज में जाकर यहाँ से इन डिजेबल कर लेंगे। सभी को एक एक करके डिजेबल कर लेते हैं।
टेम्पर प्रोटेक्शन को भी डिजेबल कर लेते हैं। ये हमारा अब कंप्लीट हो गया, उसे क्लोज करते हैं। दूसरी सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ दोस्तों, हमारा जो रीसेट करने का टूल और फ्लैश फाइल ये सब डाउनलोड करने के लिए लिंक हम अपने डिस्क्रिप्शन में डाल दिए हैं, वहाँ से जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं। मैंने ऑलरेडी डाउनलोड करके रखा है। देखिए यहाँ से डाउनलोड वाले फोल्डर में ये शो करेगा। इस तरह का कुछ आपको कंप्रेस फाइल मिल जाएगा। इसे हम लोग एक्सट्रैक्ट here पर क्लिक करके एक्सट्रैक्ट कर लेंगे। देखिए हमारा ये चार फाइल फोल्डर दिखेगा। फर्स्ट जो फोल्डर है ये यू एस बी ड्राइवर की है। बेसिकली अगर हम विंडो टेन का यूज करते हैं तो इसमें ये ड्राइवर इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है, सेवन और एट में इसकी ज़रूरत पड़ती है। और दूसरी जो है M C T bypass tool है, इसे हम लोग रन करेंगे और बाईपास करके देखेंगे। सबसे पहले ये रन हो गया। ये क्या करता है, हमारा कुछ क्षण के लिए हमारा प्रोटेक्शन को जो है डिजेबल कर देता है ताकि पैटर्न रिमूव हो सके। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से आ, सबसे पहले मोबाइल को कनेक्ट कर लेंगे। मोबाइल को कनेक्ट करने से पहले बाईपास पर क्लिक कर देंगे तो ये ओके लिख कर आएगा। अगर हमारा यू एस बी ड्राइवर इंस्टॉल रहेगा तो ओके लिख कर आएगा और वेटिंग फॉर बर्निंग का ऑप्शन शो करेगा। तो इस कंडीशन में आने के बाद दोस्तों हम लोग क्या करना है, अपने फ़ोन का वॉल्यूम अप और वॉल्यूम डाउन बटन को एक साथ दबाए रखना है, पावर बटन को टच नहीं करना है और यू एस बी केबल को कनेक्ट करना है। जैसे ही कनेक्ट होता है दोस्तों यहाँ पर ओके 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 इस तरह का कुछ मैसेज लिख कर आएगा और प्रोटेक्शन डिजेबल का एक लास्ट में मैसेज शो करेगा। तो अब इसे हम लोग क्या करते हैं, मिनिमाइज कर लेते हैं। मिनिमाइज करने के बाद ये दो टूल का यूज हो चुका है। तीसरी टूल्स जो है एस पी फ्लैश टूल है, इसे इसमें फ्लैश टूल एक्स सी जो एप्लीकेशन फाइल है इसे रन कर लेते हैं। ओके कर लेंगे इसे। अब इसमें दोस्तों कुछ बेसिक ऑप्शन चूज करना पड़ता है। सबसे पहले हम लोग डाउनलोड एजेंट पे क्लिक करेंगे और इसे ब्राउज करेंगे। हमें जाना होगा ये चौथे वाले फोल्डर में, रियलमी का जो आ, कुछ फ्लैश फाइल है जो रीसेट करने के लिए बना है। यहाँ पे हमें सेलेक्ट करना है डी ए इस वाले फाइल को सेलेक्ट कर लेंगे। देखिए हमारा ये सेलेक्ट हो गया। फिर दूसरे सेक्टर फाइल है, उसको हम लोग बैक पहले चले जाते हैं डाउनलोड वाले फोल्डर में। डाउनलोड वाले फोल्डर में जाने के बाद फिर फ्लैश फाइल को ओपन करेंगे। यहाँ देखिए ये M T six seven six five Android sector है, इसे सेलेक्ट करके ओपन कर लेंगे। ये दोस्तों हमारा ओपन हो गया। अब फिर फॉर्मेट वाले ऑप्शन पे जाना है और यहाँ हमें मैनुअली फॉर्मेट करना है, ऑटोमेटिक नहीं फॉर्मेट करना है। रीजन को रहने देते हैं। और यहाँ पर देखिए एक बिगिन एड्रेस दिया है और फॉर्मेट लेंथ, इन दोनों को हम डाउनलोड वाले फोल्डर के देखिए यहाँ पर मैनुअल फॉर्मेटिंग फ्लैश ये लिखा हुआ है। इसमें सबसे ऊपर वाले को कॉपी करते हैं और वहाँ पे बिगिन एड्रेस में पेस्ट कर देते हैं। इसी तरह से सेकेंड लेंथ को भी कॉपी करेंगे, कॉपी कर लेते हैं। कॉपी करने के बाद यहाँ पर पेस्ट कर देते हैं। पेस्ट करने के बाद दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, अब सिंपली एक और ऑप्शन ऑप्शन में जाना है। पे जाने के बाद कनेक्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे देखिए कॉम पोर्ट शो नहीं कर रहा है, तो ये कोई इशू नहीं है। और हमें क्या करना है, देखिए दोबारा ट्राई कर लेते हैं। बैंड रेट को जो है मैक्सिमम रखना है और मैनेज में जाकर हम लोग एक बार चेक कर लेते हैं कि हमारा हैंडसेट कनेक्ट है या नहीं। यहाँ पर देखिए शो करेगा, ये देखिए हमारा कॉम फाइव पर शो कर रहा है। तो अब सिंपली क्या करना है दोस्तों, हमें आ, इसे क्लोज करना है। क्लोज करने के बाद स्टार्ट पे क्लिक करेंगे। दोस्तों जैसे ही हम स्टार्ट पे क्लिक करते हैं ये फॉर्मेट ओके करके मैसेज शो करता है और कम्प्लीटली हमारा हैंडसेट फॉर्मेट हो जाता है। और इसे क्लोज कर लेंगे। क्लोज करके देखिए दोस्तों हम लोग क्या करना है, पावर को रिमूव करना है। रिमूव करने के बाद जैसे आप नॉर्मली फ़ोन को स्टार्ट करते हैं स्टार्ट कर लेंगे। इस प्रोसेस में दोस्तों हमारा क्या होता है, डेटा लॉस होता है और पैटर्न हम लोगों का रिमूव हो जाता है।
वेट कर लेते हैं जब तक हम लोग का हैंडसेट ऑन होता है। दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि इसी तरह का कोई और भी वीडियो अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। थोड़ा सा टाइम लगता है दोस्तों फर्स्ट टाइम स्टार्ट होने में, तब तक हम लोग वेट कर लेते हैं। इस प्रोसेस में कम से कम चार से पाँच मिनट लग जाता है दोस्तों। देखिए ये हम लोग का फाइनली सेलेक्ट लैंग्वेज का ऑप्शन आ गया। तो यहाँ पर अपने कंट्री के हिसाब से आप लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेंगे, जैसे हम बाय डिफ़ॉल्ट रहने देते हैं।
सबको रिमूव करने के लिए हम लोग इमरजेंसी कॉल पर क्लिक करते हैं। क्लिक करते ही कुछ डायल पैड इस तरह से खुल जाएगा। तो हमें यहाँ पर एक कोड डायल करना है, star hash eight one three hash. Dial करते ही दोस्तों हमारा रीडायरेक्ट करके फ़ोन के होम पेज पे ले जाएगा। देखिए हमारा जो भी पैटर्न पासवर्ड लगा था सब रीडायरेक्ट होके होम पेज पे चला गया। इसमें F R C bypass हो जाता है दोस्तों इस तरह से, इस सीक्रेट कोड से। अगर दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही में लाइक कर दें ताकि और भी इसी तरह के मज़ेदार वीडियो बनाते रहें। Thank you for watching this video.